हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे Montina L D T tablet की। ये टैबलेट बच्चों को प्रिस्क्राइब की जाती है। तो friends, Montina L D T tablet के अगर उपयोग की बात की जाए तो इसका उपयोग बच्चों में एलर्जी जैसे कुछ सिम्टम है उन्हें ट्रीट करने के लिए किया जाता है, जैसे बहुत अधिक बच्चों की नाक का बहना, छींके आना, ईचिंग होना, नाक नाक में खुजली होना, स्किन में एलर्जी होना, रेडनेस होना, छाले हो जाना। इसके अलावा नाक का कंजेशन है, यानी नाक का जाम हो जाना, आंखों से पानी आना, तो इन सभी समस्याओं को ट्रीट करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। इसके अलावा रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट से रिलेटेड कुछ इन्फेक्शन है तो इन्फेक्शन की टैबलेट के साथ में इसको प्रिस्क्राइब किया जाता है। अस्थमा है, अगर लंग्स की प्रॉब्लम है। इस टैबलेट के अगर कॉमन साइड इफ़ेक्ट की बात की जाए तो जनरली कुछ साइड इफ़ेक्ट सामने आ सकते हैं, जैसे नोजिया, वोमिटिंग का होना, डायरिया होना, ड्राइनेस हो जाना माउथ में, थकान लगना, हेडेक होना, स्किन पर रैशेस होना, बहुत अधिक नींद आना। अब बात करेंगे टैबलेट किस तरह से काम करती है, तो इसमें लीवोसिट्रिजिन दवाई मिलाई जाती है और Monteleukast दो दवाइयाँ कॉम्बिनेशन में है। इस दवाई में लीवोसिट्रिजिन एक एंटी एलर्जिक है जो कि केमिकल मैसेंजर हिस्टामिन को ब्लॉक करती है, जिससे कि आंखों से पानी आना, नाक बहना, छींकना बंद हो सकता है। दूसरी दवाई है Monteleukast जो कि ल्यूकोट्राइन एंटागोनिस्ट है और इसका काम है ये ऐसे केमिकल ल्यूकोट्राइन्स को ब्लॉक करती है, पेशेंट है अच्छे से सांस ले सके और एलर्जी जैसी कंडीशन से बाहर आ सके। टैबलेट के अगर कुछ सब्सटीट्यूट की बात की जाए तो इस टैबलेट की जगह आप कोई दूसरी टैबलेट भी ले सकते हैं, जैसे montairLckids टैबलेट है L Hist Mont junior tablet DT के नाम से, जिसे एल्कम कंपनी बनाती है। तीसरी दवाई है हाईमोंट एलसी किड टैबलेट डीटी। अगली दवाई है मोंटीकॉप किड टैबलेट डीटी, जिसे मैनकाइंड कंपनी बनाती है, जिसमें लीवोसिट्रिजिन और Monteleukast का कॉम्बिनेशन हो, आप वे दवाई ले सकते हैं। याद रहे, कोई भी दवाई बगैर डॉक्टर की सलाह से आपको बच्चों को बिल्कुल भी नहीं देना है। और बात की जाए अगर डोज की, तो डोज भी बच्चों में उनकी कंडीशंस के हिसाब से और एज और वेट के हिसाब से अलग-अलग हो सकता है। फ्रेंड्स, अगर आपको यहाँ डोज बता दिया जाएगा तो आप बगैर डॉक्टर की सलाह से बच्चों को टेबलेट देने लगेंगे, इसलिए मैंने डोज नहीं बताए हैं। आपके डॉक्टर ने जिस तरह से देने के लिए कहा है, जितने समय के लिए देने के लिए कहा है, आप उतने समय तक इस दवाई को किसी एंटीबायोटिक दवाई के साथ में भी दिया जा सकता है या अदर मेडिसिन के साथ कॉम्बिनेशन में भी दिया जाता है। कुछ सावधानियां हैं, अगर आपके बच्चे को ये टैबलेट दी गई है और आपके बच्चे को अस्थमा है या एलर्जी है इस टैबलेट से या इस टैबलेट के इंग्रेडिएंट से, तो अपने डॉक्टर को ये बात ज़रूर बताएं।
ताकि वे आपके बच्चे का सही से सही इलाज कर सकें। ये जो दवाई है अस्थमा से प्रिवेंट करने के लिए भी दी जाती है ताकि अस्थमा के अटैक से बचा जा सके। इस दवाई से रिलेटेड कंफ्यूजन है तो अपने डॉक्टर से पूरी बात करें। उम्मीद है आज का ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ ज़रूर शेयर कीजिए। ईश्वर से प्रार्थना है आप सभी स्वस्थ रहें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching video.